आपका स्वागते हमारे चैनल में आज हम बनाने जाए रहे दिवाली स्पेसिल के लिए ब्राउन पेड़ा बहुत ही टेस्टी और बहुत ही असान तरीके से बन कर त्यार हो जाता है दोस्तों चलिए हम आज की रेस्पी स्टार्ट करते हैं पेड़ा बनाने के लिए हमने ले लिया है खोया तो देख सकते हैं दोस्तों ये खोया हमने दानेदार वाला लिया है दो दरीके खोया आता है एक मुलाइम वाला भी आता है और एक दानेदार वाला आता है ये दानेदार वाले खोय से हम जो है पेड़ा बनाना बता रहे हैं पहले हमें कड़ाइर रख देंगे ऐस पार डेंगे एक कफ दूद्थ ठंड़ा दूद्ध है तो इसको उबाळाने देंगे मिस्जार में पूरा म्यार ईसको डाल देंगे शलंगी है जिपना अच्छा बेडा बन लेना तो एक कटोरा इतना हमने मावा लिया था यह देखिए खोया को हमने अच्छे से महिन पीस लिया है देख सकते हैं हम आपको हाथों से दबाकर विदी खा देते हैं इसदिके कितना अच्छा मुल्क है कि दानेदार खोया होता है तो पेड़ा बनाना थोड़ा सा मुश्किल हो होजाता है तो इसलिए आपको पहले मेघर में सबके सब्क्राइब नीचाली लेंगे दूध में बाला चूक्या है तो इसको हम चला लेते हैं तो कम करना है एक करना काथनी कब आवा लिया था हमने तो 1 कप के करीब अंवमें डूडा नालेए है तो जो मावा हमनेगे पीस पेड़ा बंगर तयार हो जाता है दुकान पर अगर पेड़ा खरीदने जाएंगे तो बहुत ही महंगा मिलता है तो यह देखे दूस्तों चलाते चलाते यह कितना गाड़ा हो चुगा और दीमी आज पर पूरा प्रोसेस करना है तो अब इसमें हम डाल देते हैं आधा कटोरी चीने यानि दो से तीन बड़ा चमच हमने चीनी का यूज किया है आप चाहे तो जितना मीठा खाते हो या कम खा अब चनी बड़ा से वाहां और जाएं के थारे चीनी ककी घ्सना डाल दीआ है तो यहा कि दिए करम दोस्तरे नुर्द में सब्सक्रीत थारा है यह चिनी मेल्ट हो चुका है और तो मौोमा का कलर है देख सकते हैं ज़से होता जा रहा है ब्राउन होता जा रहा है तो इसका क कढ़ाई छोड़ने ना लगे तो अब हम थोड़ा से इसमें डाल देते हैं इलाइची का पाउडर आदा छोटा चमिश के करीब हमने डाल दिया है इलाइची का पाउडर तो इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं तो दोस्तों बहुत ही असान है अब दनेदार खो़े से अब जो है पेड़ा बना सकते हैं तो यह देखिए कितना गाड़ा हो चुका है अब और इसे हम गाड़ा करेंगे तो यह देखिए दोस्तों कड़ाई पूरा छोड़ने लगा है देख सकते हैं पैन पूरा छोड़ रहा है मावा तो अब इसे स्टेज पर हम डाल देते हैं आधा चमत से भी थोड़ा सकम देशी घी डाल देना है आपको इसे जो है मावस थोड़ा सॉफ्ट बनेगा और आज पर ऐसे चलाते रहेंगे तो यह देखिए दोस्तों हमारा मावा जो है एक दिम डो की तरह अच्छा सा रडी हो चुका तो हम चेक कर लेते हैं यह जमने के लिए पेड़े के लिए तो थोड़ा सा हमने प्लेट में ले लिया है तो इसको हम पांच मिनट के बाद हम इसक चेक कर लेते हैं कि हमारा मावा अच्छे से सेट है कि नहीं पेड़ा बनाने के लिए तो यह देखिए मावा जो एकदम पर्फेक्ट तयार हो गया है पेड़ा बनाने के लिए देख सकते हैं आप लो तो गैस हमने बंद कर दिया था तो अभी से हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं तो इस तरीके से चेक कर सकते हैं कि पर्फेक्ट बना है की नहीं तो हम इसे एक प्लेट में पूरा ले लेते हैं और देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया है पेड़ा बनाने के लिए तो अभी से हम थोड़ा थंडा होने देते हैं फिर उसके बाद हम बनाएंगे तो यह देखे दोस्तों हम इसको चम्मत से चलाते हुए थंडा कर रहे थे तो यह हलका सा थंडा हो चुका है नहीं ज्यादा ठंडा है और नहीं ज्यादा गर्म तब इसको ठंडे पर भी बनाएंगे तब भी बन जाएगा काजू लिए हैं एक काजू से दो पार्थ लिया थ काणिसे के लिए तके हमारा पेड़ा जो एक दम धुगान जैसा दिखे तो medium size के छोटे-छोटे हम पेड़े बनाना इस्टार्ट करेंगे दोस्तो ऐसे काजू जो है हम बीच में लगा देते हैं तो लोग देखें कितना अच्छा लग रहा है देखने में तो यह देखें हमारा एक पेड़ा बन गया है एक हमने बना दिया था तो यह दूसरा बना र बन कर तयार हुआ है दूस्तो एक कटोरी मावा में और दूस्तो एक बार में यह पर्फेक्ट बन कर तयार हो जाता है तो इस पर शिल्वर वरकम लगा देते हैं तो यह देखें आप हमारा लग रहा है न दूकान जैसा पेड़ा तो यह देखें हम आपको पास से दिखा देते हैं दूस्तो आपको पेड़ा बनाने का तरीका कैसा लगा हमें कमेंट्स में जरूर बताइएगा रेस्पी पसंद आया हो तो लाइक सेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें तो इस तरीकी से आप कोई भी तहवार हो आप यह स्पेसल पेड़ा बना कर खा सकते हैं दुकान जाने की जोरत बिल्कुल भी नहीं अगदम सुद्ध बिना मिलावट कर घर पर ही ऐसान तरीकी से बनाए हम आपको तोड़कर भी दिखा देते तो यह दिखे कितना अच्छा सॉफ्ट भी है तो आप दोस्तो इस रेस्पी को ट्राइए जरूर कीजिएगा अगर आपने बनाया है तो हमें कमेंट्स में जरूर बताइएगा इसको और भी अच्छा लुक देनी के लिए हमने एक मिठाय का डबा मंगवाई था तो इसमें हमने पुरा अच्छे से सजा दिया है दोस्तो बस आज के लिए इतने कल मिलते एक नई रेस्पी के साथ तब तक के लिए बाई बाई